हे गाइस मॉर्निंग और आज का जो वीडियो होने वाला है वो थोड़ा इन्फॉर्मेटिव वीडियो होने वाला है, क्योंकि इसमें हम लोग डिस्कस करेंगे अंडर थ्री लैक्स अगर आपका बजट है थ्री लैक्स तो इसमें कौन कौन सी बाइक्स आपको मिल जाती है। और इसमें मैंने टोटल सेवन बाइक्स का मतलब लिस्टेड बनाया है मेरे हिसाब से, जो मतलब पैसा वसूल है, आप लोग ले सकते हो। आप बाद में ये नहीं बोलोगे कि पैसा हम लोग का वेस्ट चला गया। तो सही है तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इसमें जो है सेवेंथ नंबर पे जो आता है मतलब मैं इसमें वीडियो को जो है नीचे से ऊपर तक जाऊंगा मतलब सेवन सिक्स फाइव फोर ऐसे करके वन तक जाएंगे हम लोग। और इसमें जो है मैंने लोअर सीसी से लेके अब मतलब अपर सीसी तक इसको मैंने बोला है, मैं इसमें मेरे लिस्ट में है। इसमें जो है हम लोग का नंबर सेवन में जो आता है बाइक वो है जिक्सर सुजुकी जिक्सर 250 एसएफ। तो इसमें जो है आपको 249 सीसी का इंजन मिल जाएगा, 26.13 का पावर मिल जाएगा, 22 एनएम का आपको टॉर्क मिल जाएगा और इसमें सिक्स स्पीड गियर बॉक्स मिलते हैं आपको फुली डिजिटल मीटर के साथ। और ये पूरे फुली फेयरिंग बाइक है, तो यार गाड़ी चलाने में मज़ा आ जाएगा। और इसका जो प्राइस आने वाला है ऑन रोड वो है टू लैख फाइव थाउजेंड। तो सही है, बढ़िया बाइक है, दो लाख पाँच में पूरे फेयरिंग टू फिफ्टी सीसी का आ रहा है, और क्या चाहिए यार। तो चलिए फिर नेक्स्ट बाइक के बारे में बात करते हैं, जो मेरे नंबर सिक्स मेरे मतलब मेरे लिस्ट में आता है नंबर सिक्स में, तो वो है K T M Duke two fifty। वो है two eight two forty eight C C का इसको इंजन मिल जाएगा, ट्वेंटी नाइन पॉइंट सिक्स का पावर मिल जाएगा, ट्वेंटी फोर एन एम का टॉर्क मिल जाएगा। और इसमें क्या है ना, मतलब इसका जो हेडलाइट देखे होंगे जो नया वाला 250 का आया है, वो पूरा 390 से पूरा मिलता जुलता है, उसमें पता नहीं चलेगा कि दूर से आप बोल नहीं सकते कि थ्री थ्री नाइन्टी आ रहा है कि टू टू फिफ्टी आ रहा है। मेरे को पर्सनली जो है उसका हेडलाइट जो है मेरे को बहुत बढ़िया लगता है। और इसमें जो एक खास खास बात जो है इस बाइक का है, इसमें स्विचेबल एबीएस मिल जाएगा टू फिफ्टी सीसी में, और कोई बाइक I think नहीं दे रहा है। और ट्वेंटी एट और ट्वेंटी नाइन का इसमें माइलेज मिल जाएगा, थर्टीन लीटर का टैंक है। और इसका जो है मतलब लुक्स मेरे को बढ़िया लगता है ड्यूक का 250 मेरे को पर्सनली अच्छा लगता है, 250 और 390। और इसका जो है मतलब प्राइस जो आपको ऑन रोड प्राइस आ जाएगा वो है two lakh forty six thousand में आपको पूरा ऑन रोड आ जाएगा पेपर के साथ में। तो सही है, ले लो फिर जिसको चाहिए 250 सीसी में नेकेड बाइक, तो इससे अच्छा कोई बाइक नहीं है।
फिफ्थ नंबर पे जो मेरे लिस्टेड में आता है बाइक वो है के टी एम एडवेंचर 250 तो ये बाइक यार एडवेंचर 250 में मिल रहा है के का, और इसमें पावर मिल जाएगा 29.5 पीएस का 24 एनएम का टॉर्क मिल जाएगा, और फ्रंट में 19 इंच व्हील और पीछे 17 इंच। तो सही है। और इसमें जो है एक चीज़ मेरे को अच्छा नहीं लगा, इसमें हेलोजन दे दिया। अगर 390 जैसा इसका लाइट भी दे देता तो बहुत बढ़िया लगता। और इसमें जो है टीएफटी स्क्रीन नहीं मिलता है, इसमें एलसीडी स्क्रीन मिलेगा आपको खाली। T F T T F T आपको अगर चाहिए तो आपको 390 में जाना पड़ेगा। तो उसके बारे में हम लोग बात नहीं करेंगे अभी, क्योंकि वो थ्री लाख प्लस हो जाता है वो एक 390 एडवेंचर। और इसमें स्लीपर क्लच मिलेगा 49 mm का यूएसडी और पीछे मोनोसॉक मिलेगा। और इसका प्राइस थोड़ा सा एक्सपेंसिव है, जो इसका ऑन रोड प्राइस आपको आने वाला है वो आने वाला है two lakh eighty three thousand आने वाला है। तो मेरे को थोड़ा सा टू फिफ्टी सी सी में अगर मेरे को थोड़ा इसका प्राइस थोड़ा हाई लगा, पर कोई नहीं, एडवेंचर बाइक मिल रहा है तो सही है, फिर आप लोग ले सकते हो अगर टू फिफ्टी सीसी में आपको चाहिए एडवेंचर। तो चलते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट बाइक पे, जो मेरे नंबर फोर पे मेरे लिस्ट पे है, वो है B M W three ten R. Yes, तो बी एम डब्ल्यू <laughs> एक बात खासियत इसका ये है, मतलब बी एम डब्ल्यू का है तो प्रीमियम, इसका क्वालिटी तो प्रीमियम मिलेगा मिलेगा आपको। और इसमें जो है बी एम डब्ल्यू ने इसका प्राइस पहले जो था मतलब फिफ्टी थाउजेंड कम कर दिया है इसका। इसमें आपको थ्री थ्री थर्टीन सी सी का इंजन मिल जाएगा, थर्टी थ्री का मतलब एच पी मिल जाएगा, ट्वेंटी एट एन एम मिल जाएगा, डुअल ए बी एस के साथ आता है और क्वालिटी और प्रीमियम क्वालिटी आता है। जो इसमें सुपर बाइक्स में जो क्वालिटी मिलेगा इसमें भी आपको वही क्वालिटी मिलता है, सेम डिटो। और इसका डिजिटल मीटर आता है और डुअल एबीएस के साथ आता है जो मैंने बोला आपको। और ये आपको अप्रोक्स आ जाएगा टू लाख एटी थाउजेंड में आपको गाड़ी पूरा आ जाएगा टोटल, मतलब और क्या चाहिए। बी एम डब्ल्यू का लोगो सही है, गाड़ी मेरे तो वैसे अच्छा है, पर थ्री टेन आर मैंने कभी चलाया नहीं है, मैंने थ्री टेन जी एस चलाया है, तो उसके बारे में हम लोग बात करेंगे कभी और। तो बाइक अच्छा है ये भी, थ्री टेन कोई ख़राब नहीं है, तो सही है। तो चलते हैं हम लोग जो नंबर थ्री पे है, जो मेरे लिस्ट में है, वो है टीवीएस का Apache three ten R R. Yes, तो ये टीवीएस की तरफ से बहुत प्रीमियम बाइक है, मतलब इसका क्वालिटी देखो, जो भी देखो यार, इसमें मतलब मिशलिन का रोड पाइप मिलता है यार, टायर, और क्या चाहिए, मतलब गजब है गाड़ी। और इसमें जो आपको पावर मिलेगा वो थर्टी थ्री पी एस मिल जाएगा, 27.3 मीटर का टॉर्क मिल जाएगा और स्लीपर क्लच ज़बरदस्त। स्पेशल डिस्प्ले इसका देखोगे आप, मतलब लगेगा कि किसने वहाँ पे टैबलेट वगैरह या फिर फ़ोन रख दिया है किसी ने लेके। और यहाँ पे इसमें राइडिंग मोड्स मिलता है, rain mode, sports mode, urban mode और ट्रैक मोड। तो मतलब यार ज़बरदस्त इसमें एक्सपीरियंस मिलने वाला है राइड का। तो आप लोग चला के देखना, जिसके पास होगी वो तो यार गजब है। अगर जो सोच रहा है लेने का स्पोर्ट्स बाइक मतलब फुल फियर्ड और इसमें इतने सारे स्पोर्ट मतलब मोड मिलते हैं और क्या ही, और मतलब इसका जो इंजन है वो BMW ने बिल्ड किया है तो यार सोच सकते हो इसमें प्रीमियम बहुत बढ़िया मिलेगा आपको। और ये भी मतलब वही प्राइस में मिलने वाला है 2.80 जो B M W three ten R R जो थ्री टेन आर जो है, उसी के प्राइस में आपको ये मिल जाएगा। तो ज़्यादा मत सोचो यार, ले लो जिसको चाहिए फुल फेयर्ड बाइक वो स्पोर्ट्स बाइक इतना अच्छा फीचर्स कोई दे, देता भी नहीं है। तो मेरे को पर्सनली बाइक अच्छा लगता है। <laughs> अगर हुआ तो कभी लेंगे। <laughs> तो सही है फिर तो हम लोग चलते हैं हमारे दूसरे नंबर बाइक पे जो नंबर टू पे आता है। तो ये आता है मेरे नंबर टू पे रॉयल एनफील्ड का हिमालयन जो ऑफ़ रोड बाइक है। ये बहुत लोगों को अच्छा भी नहीं लगता है, क्योंकि थोड़ा बोलते हैं लुक्स थोड़ा वही पुराना जैसा है, पर मेरे को पर्सनली अच्छा लगता है टू मतलब 400 सीसी में। और ये हिमालयन है रॉयल एनफील्ड का 24.3 पीएस का इसमें पावर मिल जाएगा और एनएम मिल जाएगा 20 32 का एनएम। और इसमें जो मैं रॉयल एनफील्ड का जो मेरे को बात अच्छा लगता है वो है इसका टॉर्क, जो रॉयल एनफील्ड टॉर्क देता है ना, वो बढ़िया टॉर्क मिलता है। और इसमें जो आपको फाइव स्पीड का गियर बॉक्स मिलेगा, स्पोक व्हील के साथ आता है गाड़ी, और 15 लीटर का टैंक मिल जाता है इसमें। और अभी तो डिजिटल एनालॉग दोनों मिलता है इसमें। तो इसमें अभी एक्स्ट्रा कुछ मीटर दिया है, मैंने भी चलाया नहीं है गाड़ी, तो वो मिल जाएगा आपको। और ये जो बाइक है जो है आपको टू लाख थर्टी थाउज़ेंड में आपको ऑन रोड आ जाएगा। तो सही है, मतलब ऑफ़ रोड बाइक मिल रहा है टू लाख थर्टी में, तो कोई और बाइक देता नहीं है। तो सही है, आप लोग इसको भी ले सकते हो। तो जी हाँ, तो नेक्स्ट बाइक के बारे में हम लोग बात करते हैं जो मेरे लिस्ट पे नंबर वन पे आता है। तो बहुत लोगों ने गेस कर लिया होगा। तो ये जो बाइक है मतलब फुल्ली लोडेड बाइक है, और इसके प्राइस रेंज में कोई और बाइक नहीं आता है। पावर बोल दो, जो ही बोल लो, मेरे को पर्सनली ये बाइक बहुत बढ़िया लगता है। तो ये सब लोगों को शायद अच्छा नहीं लगा लगता होगा, तो जिस जिसको अच्छा लगता है कमेंट में बोल दो, जिसको नहीं अच्छा लगता है वही बोल दो, कमेंट बॉक्स खुला है। और कमेंट में ज़रूर बोलना कि आप लोगों को कौन सा बाइक सबसे अच्छा लगा जो मैंने इसमें बोला, तो आपको जो फेवरेट बाइक है वो बोलना है आप। तो सही है फिर। और जो मैं बोल, अभी ज़्यादा लेट नहीं करेंगे। <coughs> तो नंबर वन पे जो आता है वो है बजाज का डोमिनर 400 येस। तो ये बाइक जो है पूरा फुल लोडेड है, मतलब प्रीमियम बाइक्स बजाज का देखोगे तो यही है सबसे टॉप लाइन पे आता है। और इसमें जो है 40 पीएस का पावर मिल जाएगा, 35 एनएम का टॉर्क मिल जाएगा, स्लीपर क्लच मिलता है, डिजिटल मीटर मिलता है, और डीआरएल इसका हेडलाइट जो है यार गजब लगता है मेरे को। और 13 लीटर का टैंक मिल जाएगा। वही कंपनी जो क्लेम करता है ट्वेंटी एट टू थर्टी मिल जाएगा आपको mileage, six speed gear box, U S D forks, monoshock मिलता है इसमें। और वैल्यू फॉर मनी है यार मतलब टू लैख थर्टी सेवन या फिर थर्टी एट में मिल जाएगा। और ये प्राइस जो है मतलब जितना प्राइस मैंने बोला सारे बाइक्स का, वो आपको state to state one thousand to two thousand तक वेरी करेगा, पर ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। आप लोग ले ले सकते हो, <coughs> बढ़िया बाइक ले। और जो सारा बाइक्स मैंने अपने लिस्ट में बोला है, सब वैल्यू फॉर मनी है, सारा बाइक आप ले सकते हो, कोई किसी से कम नहीं है। तो सही है। और हम लोग किसी दिन बात करेंगे अंडर फाइव लाख या फिर सिक्स लाख के अंदर कौन सा बाइक बेस्ट है। इसमें तो बहुत गजब गजब बाइक है। तो वो हम लोग दूसरे वीडियो में बात करेंगे। तो तब तक के लिए stay safe always wear helmet जय हिंद। और वीडियो को शेयर कर देना लाइक कर देना सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं फिर दूसरे किसी वीडियो में। टाटा।